जब तलक हम बाते करते जा रहे कर्म के हित स्वांग भरते जा रहे हो सकी कुछ भी नहीं तब देलिया बेकसो के नयन जरते जा रहे नव सुबह की रोशनी जब तक न निकले दीप से अब काम चलने का नहीं भासणों से युग बदलने का नहीं व्याप्त अंतरदाह है नैराश्यका लुट गए निजरह बरों के छद्म से बुझ चुब्द है हैवानियत से क्या करे चुब्द है हैवानियत से क्या करे बुझ चुके नियत चल रहे प्रपंच से अनय को कुछ ले बिना कुछ भी न होगा सांत्वना से मन बहलने का नहीं भासणों से युग बदलने का नहीं आगे कागजों पे चल चुकी गाड़ी बहुत योजनाएं लग चुकी खारी बहुत क्या पता कब तक चलेगा धोंग ये क्या पता कब तक चलेगा धोंग ये हो चुकी है मौत से यारी बहुत है जहां पढ़ती जरूरत धेर की है जहां पढ़ती जरूरत धेर की बूंद से जीवन समहलने का नहीं भासणों से युग बदलने का नहीं अन्तिम सुरिएगा नाच रंग नाटक तमासे हो चुके वाइदों के गर्त में सब सो चुके मानवी इजट लगी है दाओ पर जिन्दगी के खाब धूमिल हो चुके ठोस धर्ती पर कदम रखे बिना कल्पना से हल निकलने का नहीं भासणों से युग बदलने का नहीं मेरे पास वक्त है नहीं मैं सबसे अंतिम में आया हूँ तो ऐसा है मैं एक बदारसी अंदाज में सुनाओंगा फिर एक वापस अपने तरीके से सुनाओंगा ठीक है अब मैं सुनाता हूँ आप लोगों को एक ये प्रसंग है भगवान 12 का और राअधिका का जब राधाजी नहाने जाती है गोपिया भी होती है तो भगवान डिका बस्दर चुराते हैं तो एक निर्थ नाटी का है वह मैंने बनारस में दुभता था बेची में लिखा था तो ऐसे दर चुराए बसन मूराघ बैठे कदम्बकी डारी चुराए बसन मुरारी बैठे कदम्बकी डारी बाज बसुरिया सुर्वदवारी इत उत गोपियन जब बसन निहारी इह काजत सक हूँ बस कृष्ण मुरारी इह कही कही के सब ढूंधत सारी कान्हा के नयन श्चल उपवन रसे हैरास गो कुल मधुबन लपट जपट कर तल पटकत नाचत नाच नचावत नट खट कान्हा कहत सु सुकत मुशुकत तोहे ना दे वो मुहे तोही पट कान हा कहत सु सुकत मुशुकत तोहे ना देवो मुहे तोही पट यमुना के तट तीरे कदम के वट स्याम बदरिया घट पन घट अब मैं एक और सुना दूँ चुकि पेसे से पत्रकार हूँ तो कलम से बड़ा लगाओ है तो इस तरीके से एक मैंने कविता लिखी थी वो सुनाते हूँ अब लोगों को अभीरिक्त भरना है खाका चमन का नयारूप गढ़ना है उजडे वतन का अभीरिक्त भरना है खाका चमन का नयारूप गढ़ना है उजडे वतन का पहाडों का दामन न छुए पडोसी सुलहा कर नगरदन दबाएं सपन का सजाले पुजारी हृदे की उसा को धरायह रवानी की बू मांगती है कलम ले खकों से लहू मांगती है वतन के लिए ही कलम जन्मती है समरपण वतन के लिए जानती है वतन के बिना शब्द रहते अधूरे वतन को कलम जन्दगी मानती है हवन हो रहा है युगों से वतन पर कलम की शिखा आब रू मांगती है कलम ले खकों से लहू मांगती है कलम ले खकों से लहू मांगती है प्रखर चेतना के नए गीत लेकर प्रखर चेतना के नए गीत लेकर बहाती प्रवाहों की धारा धरा पर छित जलाल पूरब ककरती कलम ही कुहासे की धूमिल घटाएं हटाकर कुहासे की धूमिल घटाएं हटाकर विसमकाल से जूजती है मगर अब शहादत की वेदी पे खुँ मांगती है कलम ले खकों से लहू मांगती है कलम ले खकों से लहू मांगती है अब दो शब्ध है उनके बारे में रहा बताना चाहूंगा आमंतरण और निमंतरण भावनात्मक रूप से इन दोनों में फर्क है आमंतरण करने का अरथ है कि एक ऐसा आमंतरण एक ऐसा किसी का बुलावा जिसमें आपकी चुनौनवादी शामिल है लेकिन निमंत्रण है, आप किसी को बुला रहे हैं, लेकिन उसकी बाधिता है कि उसे आना पड़ेगा, तो मैंने किस तरह से पिरोया है, इसको समझेए, कलम क्रांति का कर रही है आमंत्रण, आप क्रांति चाहते हैं, आप आमंत्रित हैं, चुरोती पूर्ण तरीके से आप आ कलम सर कलम का तिलों का करेगी कलम मासुओं की दुआ मांगती है कलम लेखकों से लहू मांगती है धन्यवाद झाल झाल